विवस्ता वीवरण 21 हत्या का अनसुलजा मामला यदि उस देश के मेदान में जो तेरा पर्मिसर यवात उसको देता है किसी मारे हुए का सव पड़ा हो वा मिले और उसको किसने मार डाला है यह पता नहीं चले तो तेरे पूरणी और नहीं निकल कर उस सव से चारों और एक एक नगर की दूरी को ना पें तब जो नगर उस सव के सब से निकट ठेरे उसके पूरणी एक ऐसी कलोर ले रखें जिससे कुछ काम ने लिया गया हो और जिस पर जुआ कभी ने रखा गया हो तब उस नगर के पुरने उस कलोर को एक बारामासी नदी की ऐसी तरही में जो नैजोती गई हो नैबोई गई हो ले जाएं और उसी तरही में उस कलोर का गला तोड़ दे और लेवी आजएक भी निकट आएं क्योंकि तेरे प्रविसर यहवा ने उसको चुन लिया है कि उसकी सेवा टहल करे और उसके नाम से आसिरवाद दिया करे और उसके कहने के अंसार हर एक जगड़े और मारपीट के मुकदमे का निर्ने हो फिर जो नगर उस सब के सब से निकट ठेरे उसके सब पुरनी उस कलोर क के उपर जिसका गला तोड़ जिसका गला तराई में तोड़ा गया हो अपने अपने हाथ दो कर कहे एक खुन हमने नहीं किया और नय यह हमारी आँखों के सामने हुआ काम है इसलिए कि हे यहवा अपनी छुड़ाई हुई इसरैली पर जाका पाप ढाम कर निर्दोस के खु पर से उतार तब उस खुन के दोस्त से उनको समा कर दिया जाएगा यह है काम करके जो यहवा की दरश्टी में ठीक है तो निर्दोस के खुन का दोस्त अपने मध्य में से दूर करना युद्ध बंदनी जब तू अपने सत्रों से युद्ध करने जाए और तेरा परमेसर व विवा उन्हें तेरे हाथों में कर दे और तो उन्हें बंदी बना ले तब यदि तू बंदियों में से किसी सुन्दर इस्त्री को देखकर उस पर मोहित हो जाए और उससे विवा कर लेना चाहे तो उसे अपने घर के बीतर ले आना वह अपना सीर मुंडाए नाखुन कटा पहले उठे का अधिकार यदि किसी पुरुष की दो पतनिया हो और उसे एक पिरिया और दूसरी एपिरिया हो और पिरिया और पिरिया दोनों इस्तियां तेरे बेटे जने पंटु जेठा एपिरिया का हो तो जब वह अपने पुत्रों में से अपने संपते का बटवारा करे तब यदि एपिरिया का बेटा जो सच्मुद जेठा है यदि जीवित हो तो वह पिरिया के बेटे को जेठांस ने देश केगा वह यह जानकर कि पिरिया का बेटा उससे पोरुस का पहला फल है और जेठे का अधिकार उसी का है उसी को अपनी सारी संपत्ती में से दो बाग दे कर जेठांस सी माने हट अधिला पुत्र यदि किसी के हटिला और दंतेत बेटा हो तो अपने माता पिता की बात नमाने पर नतु ताड़ना देने पर विए उसकी ने सुने तो उसके माता पिता उसे पगड़ कर अपने नगर से बाहर फाटे के निकट नगर के पूरुनियों के पास ले जाएं और करना तब सारे इज्राइली सुनकर भैखाएंगे अन्यनियम यदि किसी किसे प्राण दरन के योगे कोई बाप हुआ हो जिससे वह मार डाला जाए और तो उसके सव को वरक्स पर लटका दे तो वह सव रात के रात को वरक्स पर टंगा नह रहे अवश्य उसी दिन उसे मिट काया गया हो है परमेसर की और से शापित ठहरता है इसलिए जो देश तेरा परमेसर यहा तेरा भाग करके देता है उसकी भूमी को अशुद ने करना थैंक्यू